स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है, क्योंकि जो हम ग्रामर का सीरीज चला रहे हैं, आज का ये next series parts of adjective है। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग पूरा का पूरा एडजेक्टिव के टाइप्स को हम लोग को पढ़ना है और एग्जाम में अगर इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आपको छोड़ना नहीं है, बिल्कुल आंसर सही लगा करके आना है। तो चलिए बिना देर के हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। और मैं स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सभी के बीच कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। देखिएगा, हम लोग को पढ़ना है Parts of Adjectives. अच्छा, एक बात आपको पता है कि नहीं कि एडजेक्टिव किसे कहते हैं? देखिए, एडजेक्टिव वो होता है जो नाउन और प्रोनाउन, चाहे नाउन की चाहे प्रोनाउन की, नाउन की या प्रोनाउन की, दोनों की या फिर किसी एक की विशेषता बताएं तो इसे हम एडजेक्टिव कहते हैं। नाउन किसे कहते हैं भाई? किसी भी वस्तु स्थान के नाम को नाउन कहते हैं और उसके जगह पर, ठीक है ना, किसी भी वस्तु के स्थान, मान के चलिए किसी भी वस्तु या स्थान के नाम की जगह पर कोई ऐसा शब्द जो उसको इशारे करने के लिए या इंगित करने के लिए हम लोग जो वर्ड इस्तेमाल करते हैं उसे प्रोनाउन कहते हैं। तो मान के चलिए किसी व्यक्ति के नाम या फिर उसके जगह पर हम ही इस्तेमाल करें तो मान के चलिए नाउन और प्रोनाउन दोनों एक जैसा हो गया कि नहीं, दोनों मतलब भाई बहनों की तरह हो गया कि नहीं। तो कुल मिला जुला करके जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है, ठीक है, कि वो नाम का व्यक्ति अच्छा है कि बुरा है, कि अमीर है कि गरीब है, ठीक है ना, कि बहादुर है कि नहीं बहादुर है, मतलब जो भी चीज़ें हैं, तो मान के चलिए उस नाम का व्यक्ति कहिए या वो व्यक्ति कहिए, अगर उसकी विशेषता को बता रहा तो उसे हम लोग एडजेक्टिव कहते हैं। I hope कि ये बात क्लियर हो गई। अब जो एडजेक्टिव के भी कुछ टाइप्स होते हैं, मतलब किसी सेंटेंस में लग करके मतलब किस तरीके से वो कहाँ जा करके इस्तेमाल होकर के कौन सा एडजेक्टिव कहलाते हैं, आज के इस वीडियो में देखना है, सुनिएगा ध्यान से। एक होता है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। सुनिएगा, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी यानी कि ये क्वालिटी को बताता है। जाहिर सी बात है कि एडजेक्टिव तो हम लोग नॉर्मली जान ही गए कि जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता दे उसे एडजेक्टिव कहते हैं, तो ये तो बात क्लियर हो गई, नो प्रॉब्लम नो डाउट। लेकिन आपसे एग्जाम में ऐसा नहीं पूछता है कि which one of the adjective in the following, माने आपसे ये नहीं पूछेगा कि इसमें से दिए गए का एडजेक्टिव कौन है, आपसे एडजेक्टिव के टाइप्स में से पूछ लेता है, पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है या एडजेक्टिव ऑफ नंबर है या डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है, चाहे टेंथ के विद्यार्थी हो चाहे ट्वेल्थ के या फिर किसी भी कंपटीशन की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, नो प्रॉब्लम। तो सुनिएगा, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी में क्या पढ़ना होता है, यानी कि एक ऐसा मतलब गुण, देखिए इसको हिंदी में कहते हैं गुणवाचक विशेषण, ये एक ऐसा वर्ड होता है ना जो किसी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है। तो आप कहेंगे आपके मन में एक क्वेश्चन चल रहा है, सर ये तो सभी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताए। हाँ ये बात सही है कि सभी के सभी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताएंगे, लेकिन अलग अलग, कोई वर्ब के बाद लगेगा, कोई ए एन मतलब बोले तो आर्टिकल्स के बाद लगेगा, कोई नाउन के पहले लग करके विशेषता बताता है, कोई नाउन के साथ रह करके विशेषता बताता है, मतलब अलग अलग जगह पर लग करके, अलग अलग जगहों पर रह करके, ठीक है ना, वो अलग अलग तरह से नाउन और प्रोनाउन पर वो टारगेट करता है और फिर उसकी विशेषता को बताता है। उसी को हम लोग टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव में रखते हैं, यानी Parts of Adjectives में रखते हैं। तो सुनिएगा, पहला जो नंबर है वो है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, यानी गुणवाचक विशेषण। जैसे कि ये ब्यूटीफुल वर्ड देख रहे होंगे, ये ओल्ड देख रहे होंगे, पुअर देख रहे होंगे, रेड देख रहे होंगे, स्मार्ट भी हो सकता है, ठीक है ना, रिच भी हो सकता है, ठीक है ना, वाइज भी हो सकता है, क्लेवर भी हो सकता है, नो प्रॉब्लम। ये क्या है? ये सभी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है। जैसे कि मान के चलिए कि वह लड़की सुंदर है, तो हम लोग क्या कहते हैं, she is, सुनिएगा ध्यान से, शी इज ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, ठीक है ना, वह सुंदर है, ठीक है ना, शी इज ब्यूटीफुल। अच्छा, वह अगर गर्ल लगा दें तो शी इज ब्यूटीफुल गर्ल, वह लड़की सुंदर है, यानी वह सुंदर लड़की है, ठीक है ना। अब बात करते हैं एक और कि मान के चलिए कि ये क्या किया, ये कहीं ना कहीं से ये ब्यूटीफुल जो वर्ड लगा, ये लगने के बाद आपको क्या लग रहा है कि वह लड़की है, बात सही है, लेकिन वो लड़की सुंदर है। तो कहीं ना कहीं से ये क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं से ये नाउन की विशेषता को बता रहा है। वो लड़की है, बात सही है, लेकिन वो लड़की कैसी है, तो सुंदर है। अच्छा, कभी कभी ये भी लगता है, सुनिएगा ध्यान से, ये तो लग गया जो नाउन के पहले लग गया, अर्थात ये कहीं ना कहीं से प्रोनाउन को टारगेट करते हुए किसी, ठीक है ना, व्यक्ति का मतलब क्वालिटी बता रहा है। अच्छा, एक और जगह लगता है, सुनिएगा, जैसे कि मान के चलिए I am a great, I am a great man. अब सुनिएगा ध्यान से, ये जो मैन है ना नाउन, और ये ए या एन लगे, नो प्रॉब्लम, कुछ भी लगे, यानी कि यहाँ पर आर्टिकल होगा और यहाँ पर कोई नाउन होगा। आर्टिकल और नाउन के बीच में भी लग करके, ठीक है ना, जो प्रोनाउन की विशेषता बताए या नाउन की विशेषता बताए, तो ये भी क्या होता है, कहीं ना कहीं से एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी के अंतर्गत आते हैं। ये बातें आप समझ लीजिएगा। कुल मिला जुला करके आप यही दिमाग में रखिए कि एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी वही होता है, गुणवाचक विशेषण वर्ड वही होता है जो प्रोनाउन की या नाउन की विशेषता को डायरेक्ट बताए, ठीक है। यहाँ पर सुनिएगा, ओल्ड, जैसे अगर, अगर मान के चलिए कि मैं आ, दस साल का हूँ, तो सपोज मान के चलिए कि मैं अपनी एक क्वालिटी बता रहा हूँ, मैं अपने बारे में बता रहा हूँ, मैं अपना उम्र का क्वालिटी बता रहा हूँ कि मैं दस साल का हूँ या मैं बीस साल का हूँ या मैं तीस साल का हूँ, नो प्रॉब्लम। आप जितने भी साल के हो, अगर आप कहते हो कि I am ten years old, तो नो प्रॉब्लम, वो ओल्ड क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं से वो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा है। पुअर, जैसे I am poor यार, यू आर रिच, क्या करो यार, मेरी गरीबी है यार, मैं गरीब आदमी हूँ, ठीक है ना, तभी तो अगर मैं अगर अमीर होता तो मतलब कहीं ना कहीं से एक बहुत अच्छे लेवल पर होता, ये यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आकर नहीं ना पढ़ाता, ठीक है, तो मैं गरीब आदमी हूँ तो I am poor man. तो पुअर भी क्या कर रहा है, ये कहीं ना कहीं से हमारी क्वालिटी को बता रहा है कि नहीं बता रहा है। सुनिएगा, रेड की बात कर रहे हैं, रेड। अच्छा देखिए, अगर कोई किसी लड़की के कहना है कि ये लड़की जो है ना जो दुपट्टा मतलब अपने कंधे पर रखिए वो, या अपने सर पर जो दुपट्टा रखिए, जो आंचल रखिए, वो क्या है, वो रेड कलर में है। तो कहीं ना कहीं से वो दुपट्टे का क्वालिटी बता रहा है कि नहीं बता रहा है, तो वो भी नाउन की विशेषता को बता रहा है। और किसी प्रोनाउन या नाउन के साथ जोड़ करके ये वाक्य में इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं से रेड भी क्या कर रहा है, ये नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा है, और ये कहीं ना कहीं से किसी नाउन के पहले लग रहा है। ठीक है, अब सुनिएगा ध्यान से, ये बातें क्लियर हो गई। अब सुनिएगा दूसरा नंबर, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी और एक होता है एडजेक्टिव ऑफ नंबर। ये क्वांटिटी और नंबर में डिफरेंट क्या होता है, what is the difference between quantity and number. तो देखिए, क्वांटिटी वो होता है जिसका मेजरमेंट मापा तौला जाता है किंतु गिना नहीं जा सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, क्वांटिटी कहते हैं। लेकिन जिसको हम गिन सकते हैं उसको हम लोग नंबर कहते हैं। क्या समझा? May I have your attention please. मैं ये समझाना चाहता हूँ कि क्वांटिटी उसे कहते हैं जिस क्वांटिटी को सिर्फ मापा तौला जा सकता है। मान के चलिए कि पानी है, दूध है, है ना, या मान के चलिए कि तालाब का पानी है, ठीक है ना, या झील का पानी है, नो प्रॉब्लम। या मान के चलिए कि आटा है, ठीक है ना, तेल है, ठीक है ना, जो भी चीज़ें हैं जिसको हम एक दो तीन चार पाँच करके माने एक एक करके काउंट नहीं कर सकते हैं और वो भारी मात्रा में हो और उसको हम क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग मापा तौला जा सकता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, क्वांटिटी कहते हैं, यानी कि परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। लेकिन एडजेक्टिव ऑफ नंबर में देखिएगा, ठीक है ना, एडजेक्टिव ऑफ नंबर में क्या हो रहा है, संख्यावाचक विशेषण, यानी यहाँ पर संख्या का बोध हो रहा है। एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा हो, नाउन और प्रोनाउन में के विशेषता को बताने के साथ साथ वो वर्ड में कहीं ना कहीं से उस वाक्य में इस्तेमाल हो रहा हो, लेकिन कहीं ना कहीं से वो नंबर को डिनोट कर रहा हो, ठीक है ना, तो ये क्या है, कहीं ना कहीं से संख्यावाचक विशेषण है। आप सुनिएगा, दोनों को एक साथ में लेकर क्यों चल रहा हूँ, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। परिमाणवाचक और संख्यावाचक विशेषण में थोड़ा सा का अंतर है। सुनिएगा, ऑल, यहाँ पर देखिएगा ऑल, ये क्या है, क्वांटिटी के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है और नंबर के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है। ए लॉट ऑफ कहिए चाहे लॉट्स ऑफ कहिए, ये क्वांटिटी और नंबर दोनों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन मच जो है ना, ये मच सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन नंबर के लिए मैनी का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब यहाँ पर मैं डिफरेंस को समझा रहा हूँ, थोड़ा सा गौर कीजिएगा, ठीक है ना। वीडियो को स्किप नहीं करना, शुरू से लेकर अंत तक देखना है। अच्छा लगे तो लाइक भी करना है। सुनिएगा, ऑल, एक बात ध्यान में रखिएगा कि जब भी कभी परिमाणवाचक विशेषण को ढूंढना होता है ना, तो ध्यान में रखिएगा, आप बहुत आसानी से ढूंढ सकते हैं। जैसे यहां पर देखिएगा, all the sugar is, sugar is dirty. सुनिएगा ध्यान से, यहां पर क्या हो रहा है ना कि यहां ऑल के बाद जो नाउन आ रहा है वो कहीं ना कहीं से ये गिनने वाली नहीं है, यानी वो गिनाने वाली नहीं है, इसको काउंट नहीं किया जा सकता है। अर्थात ये क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। समझिएगा इस बात को, ये क्या है, गणनीय नहीं है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। यानी कि शुगर को क्या है, हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक किलो, दो किलो, चार किलो, पाँच किलो, दस किलो या पच्चीस किलो का बोरी बना बना करके हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, मेजरमेंट करके, माप तौल करके उसको अलग कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन इसको एक दो तीन चार पाँच करके नहीं गिन सकते। क्या पानी को आप गिन सकते हैं, एक गो पानी, दो गो पानी, ऐसा गिनते हैं? नहीं ना गिनते हैं, दो एक दो, ऐसा नहीं होता है बाबू। तो समझिएगा ये क्या है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। अर्थात अनकाउंटेबल के पहले इस्तेमाल होने वाले वो वर्ड जैसे ऑल हो चाहे लॉट्स ऑफ हो, ये कहीं ना कहीं से ये क्या होता है, ये ये क्या करता है, ये कहीं ना कहीं से परिमाणवाचक विशेषण बोले तो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी को दर्शाता है। अब यहां पर क्या हो गया, ये हो गया एडजेक्टिव ऑफ क्या हो गया, क्वांटिटी। सुनिएगा क्या हो गया, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। लेकिन जब बात आती है, सुनिएगा ध्यान से, जब बात आती है, थोड़ा सा लाइट कट गया, चेहरा अंधेरा आ रहा होगा, बट चेहरा से आपको मतलब नहीं है, आपको यहाँ कंसेप्ट से मतलब है। सुनिएगा ध्यान से, यहाँ पर देखिएगा all the sugar is dirty, यानी कि पूरा का पूरा चीनी क्या है, गंदा है। लेकिन अगर यहाँ पर देखिएगा, और जब नाउन अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो इसमें एस नहीं लग रहा है, क्यों? इसको हमको प्लुरल बनाने की क्या जरूरत है, ये ऑलरेडी सिंगुलर रहने के बावजूद भी प्लुरल की तरह व्यवहार कर रहा है। तो ये ऑल शुगर इज, यानी इसको सिंगुलर की तरह ही लिख दिया जाता है, all the sugar is dirty, पूरा का पूरा चीनी गंदा है। लेकिन अगर यहीं पर हम कहें all the student, all the students, all the students are happy, are happy माने सभी विद्यार्थी, यानी सब के सब विद्यार्थी खुश है। तो सुनिएगा, यहाँ स्टूडेंट भी लिख सकते थे, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, स्टूडेंट भी लिख सकते थे, लेकिन मैंने एस क्यों जोड़ दिया विद्यार्थियों, क्योंकि ऑल के बाद आने वाला काउंटेबल नाउन प्लुरल हो जाता है। और प्लुरल बनाने के लिए आप बच्चों वाली, किड्स वाली ग्रामर पढ़े होंगे और आपके टीचर लोग भी समझाए होंगे, ठीक है ना, नहीं समझाए होंगे तो समझ लीजिए। सुनिएगा, स्टूडेंट में अगर एस जोड़ दीजिए, माने एस जोड़ दीजिए तो स्टूडेंट्स हो जाता है, अर्थात किसी भी नाउन में एस जोड़ करके हम उसको प्लुरल बना देते हैं, ठीक है, बहुवचन बना देते हैं। तो यहाँ ऑल के बाद जब भी काउंटेबल नाउन आएगा तो यहाँ स्टूडेंट में एस जुड़ जाएगा, अर्थात ये प्लुरल हो जाएगा। तो यहाँ हो गया all the students are happy, और चाहे कितने भी मात्रा में विद्यार्थी क्यों ना हो, ऑल के बाद अगर काउंटेबल नाउन आ रहा है तो चाहे कितने भी मात्रा में क्यों ना हो, हम उसको काउंट कर सकते हैं, उसको काउंट कर सकते हैं। लेकिन शुगर को काउंट नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम इसको अनकाउंटेबल नाउन है, अर्थात इसको सिंगुलर फॉर्म में लिखते हैं। तो देखिए यहाँ पर अंतर, तो ये हो गया, सुनिएगा, ये ऑल जो है ये एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और ये जो ऑल है एडजेक्टिव ऑफ नंबर के लिए इस्तेमाल हो रहा है। देखना ना, एक ही वर्ड दो अलग अलग पार्ट में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। एक ऑल है जो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और एक यही ऑल है जो एडजेक्टिव ऑफ नंबर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पर संख्या का बोध करा रहा है, यहाँ पर परिमाण का बोध करा रहा है। बातें आपको समझ में आ गई। इसी तरीके से सुनिएगा, ए लॉट ऑफ हो चाहे लॉट्स ऑफ हो, no problem, I have lots of problem, ठीक है ना। तो I have lots of problem, तो यहाँ पर जो लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम है, तो ये लॉट्स ऑफ क्या कर रहा है, प्रॉब्लम क्या, प्रॉब्लम को गिना जा सकता है क्या, नहीं, इसको फील किया जा सकता है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं से I have lots of problem या I have lot of problem, no problem, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि ए लॉट ऑफ यहाँ पर क्या है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी को दर्शा रहा है। लेकिन अगर हमको कहना होगा I have lots of students, ठीक है ना, मेरे पास बहुत सारा विद्यार्थी है, तो ये लॉट्स ऑफ क्या करेगा, स्टूडेंट्स जैसे ही आप देखिएगा स्टूडेंट्स के पहले जैसे ही लॉट्स ऑफ लगा है तो समझ जाइएगा कि स्टूडेंट को काउंट किया जा सकता है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो जाएगा। I hope कि आप समझ गए होंगे। अब यहाँ देखिए मच और मैनी में क्या डिफरेंट होता है, थोड़ा सा समझिएगा। मच और मैनी में ये मच है, ये मच जो है ना, ये मच ये अनकाउंटेबल नाउन के पहले लगता है, और ये मैनी है ना, मैनी ये काउंटेबल नाउन, ये तो बांट दिया गया है। ये ऐसा नहीं है कि मच एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी और एडजेक्टिव ऑफ नंबर के लिए भी, दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, ऐसा नहीं होता है। ये सुनिएगा, ये क्वांटिटी के लिए इस्तेमाल होता है और ये एडजेक्टिव ऑफ नंबर के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि how much water, how much, how much water है, कितना पानी, लेकिन हाउ हाउ मैनी वाटर नहीं कह सकते हैं, हाउ मच वाटर, क्योंकि पानी को हम गिन नहीं सकते, इसलिए ये अनकाउंटेबल हो गया, इसलिए हाउ मच यानी मच जो लगा वाटर के पहले लगा, अर्थात ये एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है। लेकिन यहीं पर कहेंगे how many, how many students, ठीक है ना, हाउ मेनी स्टूडेंट, तो ये स्टूडेंट को हम काउंट कर सकते हैं चाहे कितने भी भारी मात्रा में हो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैनी लगाएंगे इस स्टूडेंट के पहले, यानी काउंटेबल नाउन के पहले अगर मैनी लग रहा है तो ये मैनी क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं। हालांकि मच और मैनी में दो डिफरेंट और दो अलग अलग वाक्य में इस्तेमाल हो रहा है, तो मच और मैनी के तो डिफ्रेंशिएट करना बहुत आसान है। मच हो गया क्या चीज़, अनकाउंटेबल नाउन के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, और मैनी हो गया जो काउंटेबल नाउन के लिए। तो जाहिर सी बात है जो काउंटेबल नाउन के लिए जो एडजेक्टिव वर्ड इस्तेमाल होगा वो एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो जाएगा, और जो अनकाउंटेबल के लिए होगा वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हो जाएगा। तो I hope कि यहाँ तक बहुत ही अच्छा ढंग से समझ में आया होगा। अब बात करते हैं क्या चीज़, ये चार नंबर सुनिएगा, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, संकेतवाचक विशेषण। एग्जाम्पल में है this, that, such, this, etc. अब इसको भी बहुत अच्छे ढंग से समझ लेते हैं। तो अगर बात करते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का, तो इसका हिंदी हुआ संकेतवाचक विशेषण। सुनिएगा, संकेतवाचक विशेषण जो है ना, ये कहीं ना कहीं से नाउन और प्रोनाउन के साथ मिल करके कहीं ना कहीं से संकेत बोले तो इंगित करने का काम करता है, माने ऐसा वर्ड जो संकेत करने का काम करे। जैसे कि हमको कहना होगा this is या दिस पर्सन, सुनिएगा दिस पर्सन यानी यह आदमी, या डैट पर्सन, सुनिएगा डैट पर्सन, डैट पर्सन यानी वह व्यक्ति is my brother, that person is my brother. बातें समझ में आ रही है? यानी हम क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं से पर्सन टू पर्सन हम इंडिकेट कर रहे हैं, यानी एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो इंगित कर रहा हो, संकेत कर रहा हो, यानी कि किसी भी व्यक्ति या किसी भी व्यक्ति के नाम को संकेत के रूप में, माने एक ऐसा वर्ड जो संकेतवाचक के रूप में काम कर रहा हो, तो इसी को हम क्या कहते हैं, संकेतवाचक विशेषण, यानी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, यानी डेमोन्स्ट्रेट करने का काम कर रहा है, यानी संकेत करने का काम कर रहा हो। यानी कि दिस पर्सन, यानी दिस पर, अगर हमको कहना this person is my brother या that person is my brother, या हमको कहना होगा this all are my chair, ठीक है ना, ये सभी मेरी कुर्सियां। तो कुर्सियों पर भी कहीं ना कहीं से मेरा दिस ये क्या कर रहा है, ये सब इशारा कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इंगित कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दिस दैट सच, यानी सच ए पर्सन, यानी इस टाइप के लोग, such a person is of good mentality, ये बहुत अच्छे मिजाज के होते हैं, बहुत अच्छे मेंटालिटी के होते हैं। तो कहीं ना कहीं से सच या दिस या दोज, नो प्रॉब्लम, इस टाइप के जो भी संकेत वाचक वर्ड आते हैं ये कहीं ना कहीं से एडजेक्टिव के अंतर्गत रह करके डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के काउंट में इनको रखे जाते हैं। अब बात करते हैं पांचवा नंबर क्या है, पांचवा नंबर जी पोसेसिव एडजेक्टिव। पोसेसिव एडजेक्टिव मतलब संबंधवाचक विशेषण। भाई मेरे, ये एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड होता है ना जो कहीं ना कहीं से रिश्ते जोड़ने के साथ साथ दो वाक्यों को जोड़ने के साथ साथ दो शब्दों को भी जोड़ने का काम करता है, यानी संबंध बनाने का काम करता है। या फिर किसी मान के चलिए नाउन को किसी प्रोनाउन के साथ या प्रोनाउन को किसी सब्जेक्ट के साथ, सॉरी सब्जेक्ट को किसी नाउन के साथ जोड़ने का काम करता है। जैसे कि अभी आप मेरे बातों से हो सकता है कि आ, क्लियर नहीं हुआ होगा तो सुनिएगा ध्यान से। जैसे कि अगर मान के चलिए कि ये मार्कर है, सुनिएगा ध्यान से, और मैं एग्जाम्पल लिख भी दिया हूँ और आपको इसे और क्लियर हो जाएगा। ये मार्कर है ना, तो सुनिएगा ये क्या कर रहा है, ये संबंधवाचक से। अच्छा देखिए, कुछ ऐसे वर्ड होते हैं ना, जैसे पोसेसिव एडजेक्टिव को हिंदी में कहते हैं संबंधवाचक विशेषण। हम आपको एक trick और लॉजिक बता रहे हैं। संबंधवाचक से क्या पता चल रहा है, संबंध से क्या पता चल रहा है, संबंध मतलब किसी ना किसी से संबंध है। तो ये एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो किसी के साथ संबंध बना रहा हो। सपोज मान के चलिए कि यह मेरा मार्कर है, तो हमको कहना है दिस इज माई मार्कर, तो ये मेरा मार्कर है, मैं खरीदा हूँ तभी तो कह रहा हूँ कि this is my marker. Suppose मान के चलिए मेरे पास एक बाइक है और मैं खरीदा हूँ, तो हम कहेंगे ना दिस इज माई बाइक. हम दूसरे के बाइक को अपना माई बाइक नहीं ना कह सकते हैं। सोचिए अगर मान के चलिए आपके पास एक लैपटॉप है और आप खरीदे हुए हैं, तो हम नहीं ना कहेंगे कि ये मेरा लैपटॉप है, नहीं कहेंगे। यानी कि जिस माने वस्तु के साथ अपना कोई भी नाउन हो या प्रोनाउन हो, किसी भी वस्तु के साथ जोड़ने का ऐसा वर्ड, ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो जोड़ने का काम कर रहा हो, ठीक है ना, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, कहीं ना कहीं से संबंधवाचक विशेषण कहते हैं, इसको पोसेसिव एडजेक्टिव कहते हैं। As for example my, our, your, his, her, etc. जैसे कि हमको कहना होगा, सपोज देखिए मान के चलिए कि रोहन, मान के चलिए रोहन नाम का लड़का है, रोहन इज, ठीक है ना, हर, ठीक है ना, या his, no problem, his brother, ठीक है ना। तो ये कहीं ना कहीं से क्या है, Rohan is his brother, Rohan जो है ना उसका भाई है, ठीक है ना। तो हम इशारा कर रहे हैं, इशारा करने के साथ साथ कहीं ना कहीं से रोहन और ब्रदर के बीच में हिज क्या कर रहा है, जोड़ने का काम कर रहा है कि नहीं। रोहन जो है ना उसका भाई है, यानी उस लड़के से रोहन को जोड़ने का काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यानी कि मान के चलिए कि वो लड़का है, चाहे मान के चलिए कि कोई, मान के चलिए कि मोहन नाम का लड़का है, ठीक है ना। तो रोहन इज, रोहन इज, ठीक है ना, मान के चलिए कि रोहन ही इज हिज, ठीक है ना, ठीक है ना, बिग ब्रदर, सपोज मान के चलिए बिग ब्रदर, कोई बात नहीं, मैं उसी एग्जांपल को थोड़ा सा घुमा दिया। Rohan is his big brother, Rohan जो है ना उसका बड़ा भाई है। किसका, यानी कि जो छोटा उसका, रोहन का जो छोटा भाई था उससे हम रिश्ता जोड़ करके कह रहे हैं कि रोहन जो है ना उसका बड़ा भाई है। तो कहीं ना कहीं से उस छोटे भाई को बड़े भाई के साथ रिश्ता जुड़ रहा है कि नहीं जुड़ रहा है। एज फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपका शिक्षक हूं तो कहेंगे कि sir you are my teacher, आप मेरे शिक्षक हो। तो कुल मिला जुला करके हमारा और आपके बीच एक रिश्ता बन रहा है कि नहीं। तो एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो हमारे और आपके बीच में या किसी नाउन और प्रोनाउन के साथ किसी वस्तु के बीच रिश्ता बन रहा हो या बनाने का काम कर रहा हो, तो ऐसे वर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, कहीं ना कहीं से संबंधवाचक विशेषण कहते हैं, पोसेसिव एडजेक्टिव के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो my, our, your, his, her, ठीक है ना, ये वर्ड को याद कर लीजिएगा। ये क्या है, पोसेसिव एडजेक्टिव है, यानी कि संबंधवाचक विशेषण है। तो आपको समझ में आया कि नहीं आया? सपोज मान के चलिए कि दिस इज माई शर्ट, मैं किसी दूसरे का खरीदा हुआ थोड़ी ना पहना हूँ, मैं अपना खरीदा हुआ, अपना सिलवाया हुआ पहना हूँ, तो इसलिए मेरा इस पर अधिकार है और इस शर्ट से मेरा यही रिलेशन है कि मैं इसे खरीदा हूँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि this is my shirt. Okay, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर का डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। डिस्ट्रीब्यूट से ही आपको समझ में आ गया होगा और आपके दिमाग में फिट हो गया होगा कि ये एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड होता है, हिंदी से तो नहीं समझ में आएगा मुझे जहाँ तक लग रहा है, लेकिन अगर समझ में आ जाए तब तो अति उत्तम, ठीक है ना। व्यष्टिवाचक विशेषण छोड़ दीजिए इसको, डिस्ट्रीब्यूटिव से चलिए लेकर के। डिस्ट्रीब्यूटिव माने जो डिस्ट्रीब्यूट करने का काम कर रहा हो, ठीक है ना। मान के चलिए नाउन प्रोनाउन को बांटने का काम कर रहा है, यानी कि टोटल का टोटल जो टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव है ना, वो कहीं ना कहीं से नाउन और प्रोनाउन को टारगेट करते हुए किसी वाक्य में इस्तेमाल हो रहे हैं और कहीं ना कहीं से नाउन और प्रोनाउन की या तो विशेषता बताने या विशेषता बताते हुए बांटने का काम कर रहा हूँ। जैसे यहाँ पर देखिएगा, मान के चलिए कि हमको कहना है कि each student has a pen, ठीक है ना, प्रत्येक विद्यार्थी के पास एक कलम है, यानी कि कुछ हो सकता है कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जिसके पास कलम नहीं, यहाँ पर भी बांटने का काम हो गया। हमको कहना होगा नाइदर यू नॉर ही, न तुम न वो, नाइदर यू और ही, न तुम न वो, ठीक है ना, नॉन विल बी गो, ठीक है ना, नॉन विल गो, कोई नहीं जाएगा। मतलब कुल मिला जुला करके क्या हुआ, यहाँ पर बांटने का काम हुआ, यानी कि हम माना कर रहे हैं और कहना कि कोई नहीं जाएगा, नाइदर यू और ही, दोनों में से कोई नहीं जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, ज़रा सोचिए कि इसका मतलब क्या हुआ। इसका मतलब यही हुआ कि मैं आपको मना करूं और हमको लग रहा है कि आप, माने आपको यही लगेगा कि मैं अब किसी दूसरे को भेजूंगा, छोड़ दो यार, तुम लोग दोनों में से कोई नहीं जाएगा, नाइदर यू और ही, नो प्रॉब्लम, कोई नहीं जाएगा, ठीक है ना।
तो यहाँ पर क्या हुआ, कहीं ना कहीं से बांटने का काम हुआ। आइदर you और ही, तुम चाहे वो, दोनों में से कोई जा सकता है, ठीक है ना। एनी वन कैन गो ना, आइदर यू और ही कैन गो, माने तुम चाहे वो कोई एक जा सकता है। तो यहाँ पर भी बांटने का काम कर रहा है कि नहीं। तो एक ऐसा एडजेक्टिव वर्ड जो कहीं ना कहीं से बांटने का काम करे उसे हम लोग क्या कहते हैं, कहीं ना कहीं से डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहते हैं। अब बात करते हैं सात नंबर का, इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव्स। इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव क्या है भाई, सुनिएगा, प्रश्नवाचक विशेषण, यानी जो प्रश्न माने किसी भी नाउन और प्रोनाउन से प्रश्न पूछ रहा हो, ठीक है ना। सपोज मान के चलिए मेरे सामने कोई व्यक्ति खड़ा है और कहना है हुज पेन इज दिस, यह कलम किसका है, ठीक है ना, उसी से पूछ रहा हूँ। या मान के चलिए आप सभी विद्यार्थी बैठे हुए हो और मैं कह रहा हूँ ए whose pen is this, whose pen, यानी ये कलम किसका है, ठीक है ना। या अगर हमको पूछना होगा, ठीक है ना, what name of your coaching, तुम्हारे कोचिंग का नाम क्या है, पूछ रहा हूँ कि नहीं। तो मैं किसी जानवर से थोड़ी ना पूछ रहा हूँ, अगर जानवर से भी पूछ रहा हूँ तो कहीं ना कहीं से बेचारा वो भी क्या है, कहीं ना कहीं से एक नाउन है, है कि नहीं है, जानवर भी। तो मान के चलिए किसी भी बंदे या किसी भी मान के चलिए लड़का और लड़की से अगर मैं सवाल पूछ रहा हूँ तो कहीं ना कहीं से वो नाउन और प्रोनाउन की तरह है। उस व्यक्ति का अगर नाम रखो तो उस व्यक्ति के इशारे में कहो, नो प्रॉब्लम। कुल मिला जुला करके अगर मैं किसी व्यक्ति से बात करते हुए इस बात को पूछ रहा हूँ कि what name of your coaching, तुम्हारे कोचिंग का नाम क्या है, तो कहीं ना कहीं से ये मैं नाउन और प्रोनाउन को टारगेट करते हुए मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूँ। तो ये व्हाट नेम चाहे हुज, ये जितना भी है, चाहे which colour do you like, तो मैं किसी मान के चलो नॉन लिविंग थिंग से तो पूछ नहीं ना रहा हूँ ना, हम किसी प्राणी से ही पूछ रहा हूँ जिसके अंदर सांसें चलती है, जिसके अंदर जान है, जिसके अंदर सोचने समझने स्मृति रखने के साथ साथ पूरे बॉडी पर कंट्रोल करने की क्षमता है, उसी से तो मैं पूछ रहा हूँ ना। क्या पूछ रहा हूँ, which colour do you like brother, which colour do you like brother, कौन सा रंग तुम पसंद करते हो, which which movie do you like, south और बॉलीवुड की हॉलीवुड की बॉलीवुड, क्या मान के चलिए there are lots of option, ठीक है ना, अमोंग यू ऑल, सारे विद्यार्थियों के अंदर बहुत सारे, ठीक है ना, ऑप्शन है, और you are also learning lots of thing, मान के चलिए सब कुछ सीख रहे हैं आप, फिर भी हम कहेंगे कि which type of subject would you like to read या स्टडी, आप किस प्रकार के सब्जेक्ट को पढ़ना चाहेंगे। तो कहीं ना कहीं से ये विच हो चाहे वाट हो चाहे हुज हो, ये सभी क्या कर रहे हैं, नाउन और प्रोनाउन से टारगेट करते हुए एक प्रश्न क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है ना। ए विच हीरो या विच टाइप ऑफ हीरोइन है ना डू यू लाइक, ठीक है ना, किस प्रकार की हीरो या हीरोइन तुम पसंद करते हो, तो आप बताते हैं ना। या मान के चलिए कि which person do you like या which cricketer do you like, cricketer तो बारह है पंद्रह है, या जितने भी खिलाड़ी जो पहले से खेल करके भी वो इस्तीफा दे चुके हैं, तो मान के चलिए कि which which player do you like, ठीक है ना, इन इंडिया, भारत में कौन से क्रिकेटर को तुम पसंद करते हो। तो मान के चलो यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है किससे, नाउन और प्रोनाउन से, तो ये हो गया आपका क्या चीज़, प्रश्नवाचक विशेषण यानी इंटरोगेटिव एडजेक्टिव। अब बात करते हैं आठ नंबर का, ठीक है ना, जो सेकंड लास्ट है, सुनिएगा। प्रॉपर एडजेक्टिव बोले तो व्यष्टिवाचक विशेषण, ये एक ऐसा एडजेक्टिव है ना जो कहीं ना कहीं से किसी नाउन और प्रोनाउन को, ठीक है ना, पूरे कहीं कहीं ना कहीं से किसी स्थान पर रहने का बोध करा रहा हो। जैसे एज फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए हम भारत के नागरिक हैं, ठीक है ना, तो हमें अगर हम भारत के नागरिक हैं तो हम कहेंगे इंडियन। मान के चलो भारत में अगर हम बिहार के रहने वाले हैं तो किसी दूसरे स्टेट के व्यक्ति से अगर हम मान लो कहना है या हम जा रहे हैं तो हम क्या कहेंगे कि मैं बिहार का रहने वाला इसलिए मैं बिहारी हूँ, ठीक है ना। तो नाम नहीं बताते हैं, डायरेक्ट हम अपने पूरे स्टेट से अपने आप को बोध करा देते हैं। सपोज मान के चलो हम कहीं जा रहे हैं, ठीक है ना, तो सपोज मान के चलो दिल्ली चले गए, ठीक है ना, या फिर मान के चलो कि महाराष्ट्र चले गए, ठीक है ना, या कोई अदर स्टेट चले गए और जा करके कह रहे हैं कि you know I am Bihari, ठीक है ना, मैं बिहारी हूँ। तो हम अपना नाम नहीं बता रहे, लेकिन पूरे मान के चलो कि हम अपना नाम बताएंगे कि आ, मैं Abadat sir, I am Abadat sir, तो कहेगा तो मैं क्या करूँ बोलो, है ना। तो वो आप मूवी देखे हो ना कि वो बोलता है कि <laughs> सर मेरे को एक समस्या है, कौन सा समस्या है, तो बोलता है हम लोग को वैसे भी आदत होती है सर वैसे मेरा नाम रोहन कुमार, तो बोला तो नाम बदलवा लो समस्या है तो। <laughs> तो इस तरीके से नहीं, मान के चलिए दूसरे स्टेट में अगर आप जा रहे हो तो आप क्या कहते हो, I am Bihari sir, I want job, ठीक है ना, मैं जॉब चाहता हूँ, मैं नौकरी चाहता हूँ, ठीक है। तो अच्छा वो यू आर बिहारी, तो क्या कहते हो, कहीं ना कहीं से जिस स्थान पर रहते हो ना उसी स्थान पर रह करके अपने आप को बोध कराते हो, that is called क्या चीज़, प्रॉपर एडजेक्टिव। यानी प्रॉपर जिस स्थान पर रह करके अपने आप को बोध कराते हो ना, that is called क्या कहते हैं भाई, प्रॉपर एडजेक्टिव, व्यष्टिवाचक विशेषण। यानी कि जैसे भारत में रहते हो ना तो भारत के नागरिक को इंडियन कहा जाता है, बिहार में रहने वाले को बिहारी कहा जाता है, मरा मान के चलिए कि महाराष्ट्र में रहने वाले महाराष्ट्र महाराष्ट्रियन बोला जाता है, या गुजरात में रहने वाले को गुजराती बोला जाता है, बंगाल में रहने वाले को बंगाली बोला जाता है, है ना, इस टाइप के होते हैं ना। अब यहाँ पर सुनिए, अमेरिका में रहने वाले को अमेरिकन, चाइना में रहने वाले को चाइनीज, मतलब जो भी है अदरक लहसुन प्याज, इस टाइप के ऐसे वर्ड जो किसी स्थान पर रह करके किसी नाउन और प्रोनाउन को टारगेट करके उसके पूरे स्थायी या उसके मान के चलिए कि उसके जगह का बोध करा रहा हो, that is called व्यष्टिवाचक विशेषण, प्रॉपर एडजेक्टिव। अब बात करते हैं लास्ट नंबर पर, एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव की बात कर रहे हैं, जोरदार वाचक सूचक विशेषण। ये तो जोरदार है ना, यदि किसी नाउन और प्रोनाउन, ठीक है ना, किसी नाउन और प्रोनाउन, नाउन तो कुछ भी हो सकता है ना, किसी भी स्थान या वस्तु या फिर किसी भी गली के नाम को, ठीक है ना, तो मान के चलिए कि किसी भी वस्तु या दुनिया की कोई भी चीज़ ले लो, दुनिया का जो चीज़ें सोच लो, उसके नाम को नाउन कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है, एडजेक्टिव का कामवा का है बताओ, एडजेक्टिव का काम है नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बता रहा हो, ठीक है ना।
जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बता उसी को तो Adjective कहते हैं। लेकिन Adjective के जो लास्ट वाला टाइप है ना, जोरदार सूचक विशेषण यानी एम्फेसाइजिंग, कहीं ना कहीं से ये क्या कर रहा है, जोर जोर दे रहा है किसी वर्ड पर जोर। हाँ, this is the same lane, ये बिल्कुल वही गली है, समझ रहे हो ना। This is the same village, ये बिल्कुल वही गांव है जिस गांव में कभी मैं आया था। सुन रहे हैं, है this is the very person, ये वही लड़का है या ये वही व्यक्ति, this is the very boy, ठीक है ना, दैट बॉय, क्या मतलब ये वही लड़का है जो मेरे भाई को मारा था। है this is the very boy, तो this is the very boy, सुनिएगा यहाँ पर, this is the this is the very boy, क्या मतलब हो रहा है, कहीं ना कहीं से ये नाउन पर टारगेट कर रहा है कि नहीं। और मैं शुरू से ही बताते आ रहा हूँ कि Adjective वही होता है जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बता। ये देखिएगा लड़का की विशेषता बता, हाँ हाँ ये वही लड़का है जो मेरे भाई को मारा था, ठीक है ना। तो सुनिएगा, this is the very boy, ये वही लड़का। अच्छा हमको कहना है ये ये बिल्कुल वही गली है जिस गली में, ठीक है ना, जिस गली से मैं हर रोज गुजरा करता था। This is the same है, this is the this is the same lane, this is the same lane, ये बिल्कुल वही गली है, है स्ट्रीट भी कहते हैं। अब आप कहोगे सर आप लेन लिख रहे हो, गलत लिख रहे हो, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लिख लो भाई स्ट्रीट लिख लो। This is the same street, this is the same lane, है this is the same street, ये बिल्कुल वही गली है जिस गली से मैं गुजरा करता था, ठीक है ना, किससे, अपने गर्लफ्रेंड से मिलने के लिए, है कि नहीं है। सो बात ही बातों में थोड़ी सी भावनाओं में कुछ मजाक वजाक निकल जाता है, बट इसके लिए यू डोंट माइंड प्लीज़। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा Parts of Adjectives जो आपके दिमाग में पूरा, माने बहुत ही अच्छे ढंग से मैं आपको पूरी एनर्जी के साथ पूरा जो है ना ये कंसेप्ट को आपके दिमाग में भर दिया। तो अगर आपको ये वीडियो और ये कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जाइए मेरे दोस्त, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, तब जाकर के अनसब्सक्राइब करने वालों के पास पहुंचे। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने में कोई चार्ज नहीं है, there is no any charge to subscribe. Okay so my dear, मैं यही कहना चाहूँगा अंत में, ठीक है ना, एक गुरुदक्षिणा के तौर पर आप व्हाट्सएप वगैरह चलाते होंगे तो व्हाट्सएप पर इस वीडियो का स्टेटस लगा दीजिएगा, ताकि आपके दोस्त अब आप जितने भी आपके साथी होंगे या आपसे जुड़े हुए जितने भी लोग होंगे, ठीक है ना, वो इस वीडियो को देख करके कहीं ना कहीं से Adjective के टाइप्स को पढ़ करके उसका ये फ़ायदा उठा सकेंगे, ताकि कोई भी एग्जाम में जाए तो इस टाइप से रिलेटेड कोई भी ऑब्जेक्टिव बना करके पूछ दे तो उसको आंसर करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।